नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आज के कार्यपत्रक बासठ में। और आज हम रचनाएं भाग दो करेंगे। आप सभी को पता है कोण क्या होते हैं, माप को कैसे मापा जाता है, पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, त्रिज्या कैसे बनाई जाती है, इस सब की आपको जानकारी है। आज हम प्रकार और फुट्टे की सहायता से कुछ कोणों की रचना करेंगे और ये सब चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ आपको आती हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी बच्चे को नहीं आती तो ये सीखना होगा, क्योंकि आगे आने वाली रचनाओं में इन सब का इस्तेमाल होगा। तो हम सब रिवाइज करा रहे हैं आपको। ये क्लास सेवेंथ में हमने करा है, क्लास एट्थ में हमने करा है, ठीक है, and this is class ninth. तो अब हम पहले साठ डिग्री का कोण बनाना सीखते हैं। जैसे तुमने यहाँ ए बी रेखाखंड बनाया, फिर ए से केंद्र लेकर एक चाप लगाई, ए से केंद्र ली यानी इस पे रखा अपना ये नुकीला हिस्सा और पेंसिल वाला हिस्सा यूं घुमा दिया, प्रकार में देख सकते हो। तो ये जो चाप है ये रेखाखंड को बिंदु डी पर काटेगी। तो जैसे ये तुम्हें पॉइंट मिल गया, जब तुमने ए से चाप लगाई थी तो बिंदु डी मिल गया, ठीक है। अब यहाँ पर रखोगे अपने प्रकार को, नुकीले हिस्से को, और फिर एक चाप लगाओगे तो इसे काटती हुई एक और चाप लगी। अब ये चाप है समान त्रिज्या की, ये ध्यान देना है कि आपको त्रिज्या नहीं हिलानी, जितनी त्रिज्या यहाँ थी उसी त्रिज्या पे आपने ये चाप लगाई, ये लाल निशान से देख रहे हो ये चाप लगी, ठीक है, ये आपकी चाप बन गई। अब यहाँ से जो तुमने ये जो ई पॉइंट है, ये जो चाप लगाई है दूसरी जिसको चाप दो बोलेंगे, इसको फुट्टे की सहायता से मिला दिया बिंदु ई पे, तो ये जो तुम्हारा बना ये साठ डिग्री का कोण है, ठीक है। तो कैसे हुआ, यहाँ पे रखा, ऐसे एक त्रिज्या घुमा दी, ये जो पॉइंट हुआ उससे बिना प्रकार हिलाए उसी से आपने ई पॉइंट में मिला दिया, तो ये तुम्हारा एंगल बन गया सिक्सटी डिग्री का, ठीक है। अब हम अगला देखते हैं नब्बे डिग्री का कोण कैसे बनेगा। अब आप जैसे आप इतना तो बना चुके हो, साठ डिग्री ई पॉइंट तक बना दिया था ना पीछे, ये हमने ई पॉइंट तक बनाते, इसी से आगे बढ़ाते हैं। जैसे यहाँ से एक चाप लगाई थी, अब ई पॉइंट पे रख के एक और चाप लगाओगे उतनी ही समान त्रिज्या की, ठीक है। ई को केंद्र लेके चाप एक को बिंदु एफ पर काटती हुई चाप तीन लगाए, तो यहाँ से रख के आपने ये नुकीला हिस्सा यहाँ रखा, पेंसिल वाले हिस्से से यहाँ पे चाप बन गई, ये चाप जो आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ये ई और एफ दो चाप बन गई। अब ई पर रखकर एक चाप लगाओगे ऊपर की तरफ ऐसे, ठीक है, और फिर उसको बिना हिलाए एफ से चाप लगाओगे, बिंदु ई को लेके बिंदु ई को केंद्र लेकर चाप चार पर लगाई। बिंदु ई को केंद्र लेकर मतलब क्या होता है, मतलब तुम उसको वहां पे अपने नुकीले हिस्से को रखते हो, ये केंद्र बन जाता है, जो हिस्सा चेंज नहीं होना, ठीक है। और ये पेंसिल वाला हिस्सा हिला रहे हो तो एक चाप यहाँ लगी, फिर उतनी ही त्रिज्या लेकर जितना था उतना ही लेकर, लेकिन अब की बार केंद्र एफ हो जाएगा, उतनी ही त्रिज्या के हिसाब से आप फिर एक चाप बनाएंगे। तो अब यहाँ पे दो चाप बन गई ना, ये जहाँ कटी उसको पॉइंट जी नाम दे दिया और उसको फिर स्केल की सहायता से मिला दिया, तो ये तुम्हारा नब्बे डिग्री बना। तो तुम्हारा नब्बे डिग्री कहाँ बना है, इन दोनों के बीच में बना है, ठीक है। साठ और ये ये अगला वाला एक सौ बीस होता है जो अगला कटता है, ठीक है, ये बन गया।
अब इसके बाद हम करेंगे पैंतालीस डिग्री का कोण। जैसा भी नब्बे डिग्री बनाया था उतना बनाओ, उसके बाद ये जो लाइन बनी है नब्बे वाली, यहाँ से एक पॉइंट ले लो और उससे एक चाप लगाओ बिंदु एच से। ये जो बिंदु एच नज़र आ रहा है, नब्बे डिग्री वाली लाइन है, इस पे बिंदु एच नज़र आ रहा है। चाप छः लगाई, फिर बिंदु डी को लेके एक और चाप लगाई। एक तो आपने एच पॉइंट से चाप लगाई है, उतनी ही त्रिज्या लेके डी पॉइंट से चाप लगाई, तो ये दोनों जिस पॉइंट पे मिले उसको स्केल की सहायता से कर दो, तो ये तुम्हारा जो के पॉइंट है ये पैंतालीस है, यानी नब्बे का आधा पैंतालीस हुआ। ठीक है, तो एक बार मैं तुम्हें सारी चीज़ें बता देती हूँ। ये देखो, ये तुम्हारा ऐसे लाइन थी, इस पर तुमने यहाँ रख के एक ऐसे चाप लगाई, फिर उतने ही जितना आपने कंपास खोल रखा था उससे जो पहली चाप लगाई, ये तुम्हारी साठ डिग्री होती है अगर इसको हिलाते हो। यहाँ पे रख के उतनी ही त्रिज्या पे जो दूसरा कोण बनाते हो ये 120 होता है, जो अभी नहीं बताया गया। ठीक है, तो इसको इन्होंने 120 है, इसको नहीं बताया अभी। अब हम क्या करते हैं, जैसे ये 60 डिग्री एंगल है, 60 से लेके जो पहला ऐसे लगाया ऊपर की तरफ, उतनी ही त्रिज्या लेके यहाँ लगाया, ये तुम्हारा 90 डिग्री हो गया। ठीक है, और 90 वाली जो ये पॉइंट थी, यहाँ से एक चाप लगी, एक यहाँ से चाप लगी, तो ये तुम्हारा 45 डिग्री कोण हो गया। इस तरीके से हमने 90, 45 और 60 सीखा है। ठीक है, तो खाली तुमको बोला जाए 60 बनाओ, ये सारे मैं अभी तुम्हें बना के दिखाती हूँ एक्चुअल एक्सपेरिमेंट में, और फिर तुम इसको देखो, समझो, आता ही आराम से उसको देख के इसके साथ में मैं कंस्ट्रक्ट करके दिखाती हूँ तुम लोगों को। ठीक है बच्चों।
So children, let us start making these angles. As we can see, हमारे पास कौन कौन से एंगल्स हैं आप देख रहे हो वर्कशीट में। आपको एंगल 15, 30 डिग्री एंगल बनाना है और 75 और 120 डिग्री। अब इसमें हम ऐसा करते हैं, 30 डिग्री और 120 हम पहले बनाते हैं। ठीक है, सो रेडी। आप ये देख रहे हो कि हमें इसके लिए एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है, जैसे हमने लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर दिया, और इसके ऊपर आपने कन्वीनियंट रेडियस खोल के अपने कंपास को फिक्स करके एक आपको आर्क लगा देना है। ठीक है, और इस आर्क को लगाने के बाद फिर आप इस पॉइंट पे रखोगे जहां से आपको एंगल बनाना है। देखो इधर से नहीं रखना, इस तरफ लाइन नहीं है इस पर, और मैंने इसको डिस्टर्ब नहीं किया, ये डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। जितनी लेंथ डिसाइड हो गई आपकी आर्क लेंथ, उतनी ही रेडियस के साथ में, उतनी आर्क लेंथ से आप यहाँ पे फर्स्ट जो आर्क लगाओगे ये आपका 60 डिग्री बनेगा। उसके बाद आप इसको सेकंड से जो बनाओगे ये आपका 120 डिग्री बनेगा, ये जो सेकंड आर्क लगा। देखा बच्चों आपने, दो आर्क लग गए। अगर मुझे 60 डिग्री बनाना है तो मैं यहाँ से इसको आगे बना दूंगी तो ये आपका 60 बन जाएगा। ठीक है, और मुझे 120 डिग्री बनाना है तो मैं यहाँ से इसको ज्वाइन कर दूंगी। 120 डिग्री आपसे पूछा गया ना, तो हमने इसको मिला दिया, ये आपका बन गया 120 डिग्री। ठीक है, और फिर यहाँ एरो लगा दिया, ये एरो लगा दिया। अब मैं इसी में आपको बताती हूँ कि हम कैसे थर्टी डिग्री का बनाएँगे। कैसे? देखो ज़ीरो का आप यहाँ पर ज़ीरो है एंगल, इस जगह पर आपका एंगल ज़ीरो डिग्री है, इस जगह सिक्सटी डिग्री है। तो आप आर्क लेंथ अब आप चेंज कर सकते हो, इस मार्किंग के वक्त सेम हो सकता है, बाद में चेंज कर सकते हो। सपोज हमने इसको चेंज कर लिया, एक ज़ीरो से आप आर्क लगाओगे, अब आपको चेंज नहीं करना, अब आपको नेक्स्ट आर्क लगाना है सिक्सटी डिग्री से। ये देखो सिक्सटी वाली जगह नजर आ रही है, यहाँ से मैं आर्क लगाऊँगी। तो ये जो आपका बनेगा, इसमें हमने एक्चुअली सिक्सटी डिग्री को बाइसेक्ट कर दिया, सिक्सटी डिग्री के दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो सिक्सटी का हाफ कितना होता है, थर्टी डिग्री, ये आपका बन जाएगा थर्टी डिग्री। ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका थर्टी डिग्री एंगल बन गया और यहाँ से यहाँ तक आपका वन ट्वेंटी डिग्री एंगल बन गया। अब आपको बनाना है फिफ्टीन डिग्री और सेवेंटी फाइव डिग्री। तो अब देखो हम इसको फ्रेश बनाते हैं नए वाले में, इसमें भी बना सकते हैं हम। थर्टी का हाफ कितना होता है, फिफ्टीन, यहाँ से थ-, जीरो और थर्टी का हाफ करोगे फिफ्टीन बनेगा, लेकिन हम ऐसा करते हैं इसको फ्रेश में बना लेते हैं। एक और लाइन सेगमेंट हमने ड्रॉ कर रखा है, यहाँ से लिया आपने और इस तरीके से आपने एक कन्वीनियंट रेडियस जो भी आपको अच्छा लगता है उतने से आपने ये एक बना दी, आर्क बना दिया। ठीक है, अब इसको डिस्टर्ब नहीं करना, जितना भी बनाया, पहला जो बना वो सिक्सटी डिग्री है, अगला जो बनाओगे वो वन ट्वेंटी, हमें ज़रूरत नहीं है ना, हमें कितना बनाना है फिफ्टीन डिग्री, तो हम सिक्सटी का हाफ करेंगे पहले, यहाँ से लिया एक आर्क लेंथ, ऐसे ड्रॉ किया, फिर सिक्सटी से लिया, ये आपका थर्टी वाला हो गया। अब ये जो है आप यहाँ पर एक डॉटेड लाइन बना दो, because आप फिफ्टीन दिखाना चाह रहे हो, थर्टी नहीं दिखाना चाह रहे, तो हमने ऐसे करके ये हमने डॉटेड लाइन बनाई। डॉटेड लाइन का मतलब है कि अभी ये कंप्लीट एंगल नहीं है। अब क्या करेंगे, ये जो थर्टी वाला है ये पॉइंट जहाँ पे लाइन को टच कर रहा है, आप देखो इस जगह पर, ये पॉइंट पर, यहाँ से और जीरो डिग्री वाली जगह से यहाँ से आप इसको फिर दो हिस्सों में बांटोगे, तो वो दो हिस्सों में कैसे बटेगा, ऐसे लिया, अब इसको चेंज नहीं करना और ऐसे करना है, यानी आर्क लेंथ आप अलग अलग इसको कंपास को तब हिलने नहीं देना होता, बस फिर वो ठीक बन जाता है। ऐसे लिया और इसको ज्वाइन कर दो, ये आपका थर्टी का हाफ फिफ्टीन डिग्री एंगल बन गया। This is your fifteen degree angle, इधर भी फिफ्टीन है, इधर भी फिफ्टीन है, टोटल थर्टी हो जाएगा आपका। ये टोटल एंगल लोगे तो दिस इज थर्टी डिग्री। फिर यहाँ पर दोनों जगह आप एरो लगा सकते हो, आप इसको कुछ नाम दे सकते हो, angle A B C is fifteen degree, ऐसे लिख दो, एंगल ए बी सी आपका फिफ्टीन डिग्री है, और इसको नाम दे दो डी, तो एंगल डी बी सी, अगर आप डी बी सी कंप्लीट लेते हो, डी बी सी, तो वो आपका कितना हुआ थर्टी डिग्री। ठीक है, और यहाँ पर हमने जो बनाया था ये वन ट्वेंटी सिक्सटी के उसमें, इसको नाम दे दो P Q R, so angle P Q R is one twenty degree. ये सारे बन गए। कौन सा एंगल रह गया हमारा, रह गया सेवेंटी फाइव डिग्री वाला रह गया है ना, सेवेंटी फाइव डिग्री हमने नहीं बनाया, तो अब हम सेवेंटी फाइव डिग्री ड्रॉ करेंगे। सेवेंटी फाइव कैसे बनेगा बच्चों, नाइन्टी बनाने के बाद सेवेंटी फाइव बनता है, तो अब हम यहाँ पे सेवेंटी फाइव बना के दिखाएँगे।
सेवेंटी फाइव आपका होगा नाइन्टी और सिक्सटी का हाफ। तो फिर से हमने एक लाइन बनाई, इसी तरीके से हमने आर्क लेंथ ड्रॉ किया इस तरीके से। ये फर्स्ट जो बना वो सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी के बाद जो अगला बनेगा वो वन ट्वेंटी डिग्री। ये देखो आपने जो अगला बनाया है वन ट्वेंटी डिग्री, सिक्सटी और वन ट्वेंटी के बीच में नाइन्टी डिग्री। तो ये हमने बनाया ऐसे और ऐसे, ये तुम्हारा नाइन्टी बन गया। इन दोनों को ज्वाइन कर दो। अब इसको हम डॉटेड से करेंगे क्योंकि हम नाइन्टी नहीं दिखाना चाह रहे, हम क्या दिखाना चाह रहे हैं seventy five degree. Seventy five degree sixty degree और नाइन्टी के बीच में होगा। तो इस पॉइंट से, ये वाले पॉइंट से और ये सिक्सटी डिग्री वाले पॉइंट से हम इसको बाइसेक्ट करेंगे, दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। तो ऐसे करके आप ऐसे आर्क लगा दीजिए और उसी रेडियस का एक और आर्क, उसको बिना चेंज के यहाँ आर्क लगा दीजिए। तो ये जो आपका बनेगा, अब इसको सेंटर से ज्वाइन कर दो, तो ये जो तुम्हारा बनेगा ये सेवेंटी फाइव डिग्री बनेगा। ठीक है, तो अब इसको आप अलग अलग नाम दे सकते हो। अगर आपको नाइन्टी डिग्री दिखाना है तो आप एल एम एन कर सकते हो कि angle L M N is ninety degree. अब हमें दिखाना है सेवेंटी फाइव डिग्री, तो हम इसको दे देते हैं आर नाम, R angle R M N is seventy five degree. देखा आपने कितने आराम से बने। तो बेसिक रूल क्या है बच्चों कि ये जो बनाते हैं हम, उसमें आपका ये बनाने के बाद ये चेंज नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर ये हिल गया तो एंगल्स अच्छे नहीं बनेंगे। अब देख रहे हो कितने ब्यूटीफुल बने, अच्छे बने ना, इस तरीके से आपके एंगल बनेंगे, बहुत अच्छी कंस्ट्रक्शन होगी। ये कंस्ट्रक्शन करो और मुझे बताओ कि तुम बना पाए हो कि नहीं बना पाए हो। ठीक है बच्चों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट की डिस्कशन में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और सुंदर सुंदर कंस्ट्रक्शंस करें। Okay, bye bye.